नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे उत्तर प्रदेश की खबरों की। मैनपुरी सदर कोतवाली पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है, जहां पुलिस ने 66 लाख रुपए की कीमत का 330 किलो गांजा बरामद किया है। वहीं पुलिस ने ट्रक से गांजे की तस्करी कर ले जा रहे दो तस्करों को भी गिरफ्तार किया है। वहीं ट्रक को भी जब्त कर लिया गया है। दोनों तस्कर कन्नौज के रहने वाले बताए जा रहे हैं। बाराबंकी में प्रेमिका से शादी करने के लिए एक पत्नी की हत्या कर दी गई। गांव के युवक पर ही चुनावी रंजिश में पत्नी की हत्या का आरोप लगा दिया। संतरा पुलिस ने हत्या का खुलासा किया है। मैनपुरी पुलिस नवागत पुलिस अधीक्षक अशोक कुमार राय के कुशल नेतृत्व में लगातार मैनपुरी के लोगों के बीच अपनी बेहतर कार्यकुशलता के प्रति दृढ़ संकल्पित होकर कार्य कर रही है। वहीं कुशल कार्यशैली के कारण आम जनमानस में ख्याति प्राप्त भी कर रही है। इसी क्रम में मैनपुरी पुलिस ने एक ऐसा काम किया है जिससे लोगों के बीच में उसकी प्रशंसा लगातार हो रही है। दरअसल लोगों के हजारों रुपए के कीमत वाले मोबाइलों को पुलिस ने बरामद कर वापस लौटाया है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मेरठ में 3 दिन से लगातार बुजुर्गों की हत्या का सिलसिला लगातार जारी है। पुलिस किसान और पुजारी की हत्या का खुलासा भी नहीं कर पाई कि अब महावीरा अस्पताल के संस्थापक की गोली मारकर हत्या कर दी गई। अज्ञात बदमाशों ने मंगलवार की देर रात धर्मकांटे पर सो रहे बुजुर्ग यशपाल को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया। घटना को अंजाम देकर हत्यारे मौके से फरार हो गए। बुजुर्ग की हत्या के बाद जहां परिजनों में कोहराम मच गया है, वहीं पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। मथुरा के कोसीकला पुलिस ने 8 बदमाशों को चोरी की 15 बाइक, 2 तमंचा, 4 चाकू सहित गिरफ्तार किया है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक गौरव ग्रोवर मथुरा के आदेश अनुसार कोसी पुलिस ने अपराधियों के नियंत्रण के दौरान मुखबिर की सूचना पर डकैती की योजना बनाते हुए 8 बदमाशों को नवीपुर इंडस्ट्रियल एरिया से गिरफ्तार किया। पुलिस ने उनके पास से चोरी की 15 मोटरसाइकिल, 2 तमंचे और बंदूक बरामद की है। मेरठ में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों में फायरिंग और पथराव हो गया। मारपीट के बाद एक युवक की मौत हो गई। लगभग आधा दर्जन लोग घायल हो गए। गांव के ही मेहताब पक्ष पर फायरिंग का आरोप लगा है। पुलिस ने घायलों को अस्पताल और शव को मोर्चरी के लिए भिजवाया है। घटना के बाद सभी आरोपी मौके से फरार हैं। थाना फलवादा के कुंडा का पूरा मामला बताया जा रहा है। फतेहपुर जिले में एक बार फिर धर्म परिवर्तन का मामला सामने आया, जहां गरीब हिंदू परिवारों को प्रार्थना सभा में बुलाकर पैसे का प्रलोभन देकर हिंदू से ईसाई धर्म में परिवर्तन करने का काम किया जा रहा था। जब इस बात की सूचना स्थानीय लोगों को हुई तो स्थानीय लोगों ने इस बात की जानकारी पुलिस को दी। जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने लोगों से बातचीत कर पूरे मामले की जानकारी ली और धर्म परिवर्तन कराने आए लोगों को अपने साथ कोतवाली ली गई और इस मामले में एक आरोपी युवक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और उसे गिरफ्तार भी कर लिया गया है। सुल्तानपुर में नाबालिग किशोरी से सामूहिक दुष्कर्म का एक सनसनीखेज मामला सामने आया, जहां पर सौतेली बहन ने युवकों से साठगांठ कर नाबालिग बहन के साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिलाया। मामला पूरे भार इलाके का है, जहां कस्बा चौराहे पर पुलिस चेकिंग कर रही थी। इसी दौरान चौराहे पर एक लग्जरी बस खड़ी थी, जिसमें दो युवक सवार थे। पूछताछ करने पर युवकों ने बताया कि कोई और सवारी नहीं है, लेकिन जब बस की सघन तलाशी ली गई तो उसमें दो लड़कियां मिली।
बिजनौर में एक कार अनियंत्रित होकर सड़क किनारे पलट गई, जिसमें कार में सवार चालक सहित 2 की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि इस हादसे में 3 लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। घटना के बाद पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। बरेली के मीरगंज थाना क्षेत्र के गांव संजरपुर में एक टीचर ने सूदखोरों से परेशान होकर खुदकुशी कर ली। खुदकुशी से पहले उसने अपना वीडियो भी बनाया और वायरल कर दिया कि जेब में सुसाइड नोट भी मिला है, जिसमें लिखा था कि 3 लोगों से मैंने रुपए उधार लिए थे और 4 गुना पैसा उनको वापस भी कर चुका हूं, फिर भी मुझे तीनों लोग बार बार फोन करके परेशान करते हैं, मुझे धमकी देते हैं। खुदकुशी के लिए बरेली के रहने वाले 3 लोगों को जिम्मेदार ठहराया गया है। कानपुर में अवैध निर्माण, मनकवहनी इमारतें और केडीए का ठुलमू रवैया कोई नई बात नहीं है। शहर के भूमाफिया हों या बिल्डर, सभी बेखौफ अपने कारनामों को अंजाम देने के लिए आजाद हैं, जिसकी बानगी एक बार फिर से आपको दिखाई देगी। कानपुर के नवाबगंज थाना क्षेत्र में एक बिल्डर गुलाब अग्रवाल ने पहले वृंदावन अपार्टमेंट के नाम से एक इमारत बनवाई। इमारत भी ऐसी जिसका ना कोई मानक है, ना किसी मानचित्र की स्वीकृति, पर बिल्डर ने इन सारी बातों को दरकिनार करते हुए मात्र 180 गज में 6 मंजिला इमारत खड़ी कर दी और उसमें लोगों को बसा भी दिया है। सुल्तानपुर में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने शातिर मोटरसाइकिल चोर को गिरफ्तार किया। पुलिस ने उसके पास से 2 फर्जी आधार कार्ड, एक अवैध असलाह और उसी की निशानदेही पर चोरी की 5 मोटरसाइकिल भी बरामद की हैं। फिलहाल गैंग के अन्य सदस्यों की तलाश की जा रही है। मथुरा के थाना राया क्षेत्र के आयरा खेड़ा गांव में एक पीड़ित परिवार दबंगों की दबंगई के चलते गांव से पलायन करने को मजबूर है। आलम यह है कि गांव के परिवारजन और दबंग लोग आए दिन किसी न किसी बात को लेकर पीड़ित के साथ मारपीट किया करते थे, गाली गलौज करते थे, जैसी घटनाओं को अंजाम देने से बाज नहीं आते थे, जिसके चलते पीड़ित ने पूर्व में भी कई बार संबंधित अधिकारियों को लिखित में शिकायत दी, लेकिन शिकायत पर कोई भी कार्रवाई नहीं हो सकी। हरदोई जिले के बाशिंदों के लिए एक अच्छी खबर है। पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस के सामने अम्बेडकर पार्क के पास स्थित तालाब को मॉडल तालाब बनाया जाएगा। करीब 23 लाख रुपए की लागत से तालाब पर जिले का पहला बायोकम्पैक्ट सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जाएगा। मॉडल तालाब रोजाना 50,000 लीटर पानी को शोधित करेगा। इससे आसपास के क्षेत्र में नौबल भी बना रहेगा, जिससे लोगों को पानी की समस्या नहीं होगी। डीएम अविनाश कुमार ने प्लांट लगाने की हरी झंडी दी है। मॉडल तालाब बनाने के लिए नगर पालिका के साथ साथ जिला प्रशासन भी प्रयासरत है। मेरठ की परीक्षितगढ़ पुलिस का एक अजीब कारनामा सामने आया है। दरअसल एक मामले में पुलिस ने एक साल पहले मर चुके शख्स पर बलवा, मारपीट और धारदार हथियारों से हमला करने का मुकदमा दर्ज किया है, जबकि पीड़ित पक्ष ने बताया कि जिस व्यक्ति पर मुकदमा दर्ज किया गया है उसकी मौत करीब एक साल पहले ही हो चुकी है। मृत्यु प्रमाण पत्र एसएसपी कार्यालय पर देते हुए जांच की मांग की गई है। जिला पंचायत अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर उत्तर प्रदेश के बलिया में बीजेपी और समाजवादी पार्टी आमने सामने है। बीजेपी के जिला अध्यक्ष ने डीएम को ज्ञापन देकर सपा के नेता पर 20 से 25 जिला पंचायत सदस्यों को बंधक बनाने का आरोप लगाया, तो पूर्व मंत्री अंबिका चौधरी ने बीजेपी पर सत्ता और पुलिस के बल पर नंगा नाच करने का आरोप लगाया। वहीं बीजेपी के आरोपों को निराधार बताया है। उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए news world India.